हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम तू माई यूट्यूब चैनल टेक्निकल राके सराइटी आई आज हम डिसकस करने वाले हैं, एमसी को कोश्चन ओन लिडर्शिप टोपिक जो की ट्रेड फाइनस एक्जिक्यूटिव का है लिडर्शिप क्या होता है, आज हम इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे तो लिडर्शिप क्या होता है, जो दूसरे परसंस को लीड करता है तो उसी टोपिक के रिगार्डिंग, आज हम अपने कोश्चन्स हैं, वो करने वाले हैं So, let us start the video लिडर्शिप टोपिक में हमारा पहला कोश्चन है When the subordinate are disciplined तो लिडर्शिप स्टाइल, जो है, लिडर्शिप स्टाइल will be more appropriate कब होना चाहिए जब subordinate discipline हो तो autocratic होना चाहिए, free reign होना चाहिए, negative या any तो इसमें से हमने बताना है, कि जब subordinate discipline होते है एक्सपिरियन्स और qualified होते हैं, तो लिडर्शिप का स्टाइल will be more appropriate तो होना चाहिए, तो वो किस तरह का होगा तो इन में से किस तरह का लिडर्शिप स्टाइल वो होगा तो according to this question, अगर हम देखें तो इसमें हमारा जो option सही बनता है वो हमारा बनेगा कि वो autocratic होना चाहिए या free reign होना चाहिए तो जो इसमें हमारा दे रख़ा है तो इसमें जो हमारा बनेगा free reign क्या होता है free reign वो होता है कि जो freedom से काम करता है कि जो किसी के दबाव में आकर काम नहीं करता तो जब subordinate discipline, experience और qualified होंगे तो उसमें जो leadership style है वो more appropriate option B में बनेगा second question है the theory of mangerial greed of leadership propound by किसके द्वारा की गई तो इसमें है black and mountain तो इसमें जो है वो हमारा right option है Robert House ने path goal theory दी थी F.E. Fiddler ने जो दी है वो contingency theory दी है R. Likert ने हमें four system theory दी थी question number third है how many possible leadership behavior mangerial greed theory leadership की जो है उसमें कितने behavior होते है 36, 49, 64 या 81 तो इसमें जो row होती है वो भी 9 पे होती है और जो column होते हैं वो भी 9 होते हैं जो diagram हमें दे रखाया है तो उसके according अगर हम 9 into 9 करेंगे तो वो आएगा हमारा 81 option D is right answer अब next question है हमारा question number four जिसमें हमने leadership के बारे में क्या बताना है the great man theory of leadership states that की great man theory कौन सी है leader are born not made leader are made not born both he or none तो इसमें जो हमारा right option है वो है अब हमें next question में mangerial greed theory के according leadership का best style बताना है कि वो कौन सा होता है option A है one one style option B है one nine option C nine nine option D nine one तो one one अब हम इसको explain कर देते हैं कि इसमें क्या है जो production है वो भी कम होता है और जो people है वो भी low होते है option B में जो production है वो हमारा low level का होगा और जो दूसरा nine दे रखा है वो हमें दे रखा है people के लिए तो उसमें वो है वो high level का होगा according to this question जो C option है उसमें हमें 9-9 style दे रखा है तो इसमें जो हमारा production है वो भी अपर जाएगा और जो people है relationship वो भी हमारा अपर ही जाएगा जो इसके according दोनों ही चीज़ें उपर जा रही है और जो हमारा option D है उसमें क्या है production high जा रहा है लेकिन जो people है जो relationship है वो हमारा low level पे जा रहा है लेकिन हमने leadership style में best बताना है managerial theory के according तो इसमें जो हमारा best option बनने वाला है वो हमारा आप समझी सकते हैं कि किसमे production और people दोनों का combination सही बना style yes option C is right answer अब हमारा अगला question आता है अगले question में हमें ये बताना है LPC leader mean LPC leader का क्या मतलब है तो इसमें जो हमारा right option बनेगा वो है least preferred co-workers yes तो जो least preferred co-workers होते हैं इसके भी आगे इसके आगे मैं अच्छे से explain कर देती हूँ एक तो high least preferred co-workers कर होते हैं high LPC होती है एक low level की LPC होती है जो high LPC होती है वो least preferred high जो होते हैं वो high level पर co-worker को cooperate करते हैं जो least होते हैं वो कम करते हैं इस question में according to Fiddler which leadership style is preferred by high LPC leader कि कौन सा high LPC leader का leader style preferred करता है तो इसमें हमें दे रख है relationship oriented, task oriented, both यह none, तो Fiddler के coding हमें high LPC का leader style बताना है तो उसमें आएगा हमारा जो option सही बनेगा वो हमारा relationship oriented जो task oriented होती है उसमें low LPC होती है क्योंकि उसमें preference है वो काम को ज़्यादा दी जाती है अब हमारा next question आता है Michigan studies related to employee and production oriented autocratic leader, democratic leader managerial grid तो Michigan studies बतानी है हमें तो वो हमारे option एस से related होती है employee and production oriented तो इसी में इसको preference दी जाती है इस question में हमें बताना है 4 system management theory जो लिकर्ट की है इन में से इन option में से उसमें क्या नहीं आता binocratic, cumulative, democratic यतीनों तो आते ही है और fourth number पे जो आता है वो हमारा हाता है exploitive जो free, rainy option नहीं आता उसके बाद हमारा अगला question आता है अगले question में हमें leadership के बारे में ये बताना है as per the life cycle theory which of the following noted leadership style leadership style नहीं है telling, purchasing, selling, delegating तो जो life cycle theory है वो हमें hazery and black ने दी है तो उसके according telling भी आता है, selling भी आता है delegating भी option, purchasing उसमें नहीं आता purchasing की जंगा पर इसमें आएगा participation, participating को add किया जाता है इस question में हमें बताना है managerial grid theory में 9-1 style को क्या कहते है जो country club management है वो हमारा मिलकर बनता है 1 और 9 से जो authority compliance है वो हमारा मिलकर बनता है 9 और 1 से improvements 1-1 और team management 9-9 से मिलकर बनता है तो right option B है अब हमारा next question आता है piddler contingency theory के according situation factor नहीं है तो fiddler की contingency theory में 3 factor दे रखे है 4 नहीं है तो 3 है task structure, leader member relationship और position power ये 3 है fourth नहीं है तो D option is right position authority अब हमारा अगला question है a leadership style in which a leader concentrate all authority in himself is called कि वो खुद ही concentrate करता है तो आएगा autocratic अब हमारा अगला question आता है जिसमें हमने match करना है list 1 और list 2 को जिसमें हमें एक side A, B, C, D option दे रखे हैं उसको हमें match करना है जो country club management है वो 19 style से related है उसके बाद जो हमारा next बनता है तो इसमें जो production है वो low होता है और जो people होते हैं वो high level के होते हैं उसके बाद जो task leadership है वो हमारा 9-1 style है जिसमें हमारा जो production है वो high level का जाता है और जो people होते हैं वो हमारे low level के होते हैं उसके बाद जो आता है आपको पढ़कर आज बहुत ही मज़ा आया होगा तो इसके वारे में आगर आपको कुछ पूछना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना थेंक्स